हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि प्रेग्नेंसी के दौरान अगर आपको ये पांच चीज़ें अच्छी नहीं लगती है, पसंद नहीं आती है, तो ये गर्भ में बेटा होने का लक्षण माना जाता है। गर्भावस्था ये हर एक प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत ही यादगार लम्हा होता है जिसे वो ज़िंदगी भर याद रखती है। लेकिन ये बात भी सही है कि इस दौरान गर्भवती महिला को बहुत सारी परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है, बहुत सी दिक्कतों का उन्हें सामना भी करना पड़ता है और शरीर में होने वाले काफ़ी सारे हार्मोनल चेंजेस की वजह से उनका जो मन है वो भी बेचैन रहने लगता है। कभी उनका मन बहुत ही शांत हो जाता है तो कभी वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी और गुस्सैल स्वभाव की हो जाती है। जिन महिलाओं को प्रेग्नेंसी से पहले खट्टी चीज़ें खाना पसंद नहीं था, वो छूती भी नहीं थी खट्टी चीज़ों को, वो प्रेग्नेंसी के दौरान उन खट्टी चीज़ों को बहुत ही शौक से खाने लगती है। तो गर्भवती महिला की ऐसी ही कुछ पसंद और नापसंद को देखकर गर्भ में लड़का होने का अनुमान लगाया जाता है। तो ये आज से नहीं, बहुत ही पुराने ज़माने से गर्भवती महिला में ये होने वाले बदलाव को देखकर हमारी जो दादी नानी वगैरह होती थी उन वो लक्षण बताती थी, अनुमान लगाती थी कि गर्भ में लड़का है या फिर लड़की है। तो ऐसे ही लक्षणों के बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको पसंद आती है तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें। तो बात करेंगे सबसे पहले लक्षण की। दोस्तों प्रेग्नेंसी के दौरान हो रही समस्याओं के कारण बहुत सी महिलाएं आराम करना पसंद करती हैं, लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी होती है कि वो सोना ही नहीं चाहती है, उन्हें सोना अच्छा नहीं लगता है, उन्हें नींद कम आने लगती है। तो अगर गर्भवती महिला को पूरे दिन आराम करना, लेटना अच्छा ना लगे और बार-बार काम वगैरह करने का मन करे तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। बात करेंगे दोस्तों अगले लक्षण की। शरीर में होने वाले बदलाव के कारण गर्भवती माँ के मुंह का स्वाद बदल जाता है। अलग-अलग समय पर अलग-अलग चीजें खाने का मन करता है, कुछ चीजें उन्हें अच्छी नहीं लगती। अगर गर्भवती महिला को मीठा खाना अच्छा नहीं लगता है और खट्टा, मसालेदार और तीखा खाने का मन करे तो ये गर्भ में Baby Boy होने का लक्षण माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को चॉकलेट और आइसक्रीम खाने का मन नहीं करता है प्रेग्नेंसी के दौरान तो ये भी गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। गर्भ में लड़का होने पर गर्भवती महिला के शरीर में काफ़ी ज़्यादा हार्मोनल बदलाव होने लगते हैं, जिसकी वजह से कई महिलाओं को जी मचलाने की समस्या, उल्टी होने की समस्या और खाना नहीं खाने का मन करता है। तो ऐसा अगर आपके भी साथ हो रहा है तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रेग्नेंसी के दौरान मूड में बदलाव होना काफ़ी आम बात है।
कभी गर्भवती महिला खुश होकर बात करने लगती है तो दूसरे ही पल उन्हें गुस्सा आने लगता है, ऐसा भी होता है। अगर महिला को ज्यादा बात करना अच्छा नहीं लगता है और सिर्फ अपने आप में खुश रहना अच्छा लगता है, वो अकेले रहने लगती है, अकेले ही गुनगुनाने लगती है, अच्छा लगता है उनको अकेलापन, तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। गर्भ में लड़का होने पर चिड़चिड़ापन और गुस्सा आना आम बात होती है, पर अकेले रहना उनको पसंद आने लगता है, तो ये गर्भ में लड़का होने की निशानी होती है। तो दोस्तों, आप इन सभी लक्षणों को देखकर अनुमान लगा सकती है कि अगर आपको भी ये चीज़ें पसंद नहीं है तो ये गर्भ में लड़का होने का लक्षण है। दोस्तों, इन लक्षणों को देखकर आप बस अनुमान लगा सकती हैं, अंदाज़ा लगा सकती हैं। आपको ये कंफर्म नहीं करना है कि आपको ये लक्षण दिख रहा है तो आपको बेटा ही होगा या फिर बेटी ही होगी, क्योंकि इनका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है। ये बस अनुमान है जिससे आप, आप आपके मन की जो जिज्ञासा है उसको शांत कर सकती है। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको इन लक्षणों को देखकर कोई भी गलत कदम नहीं उठाना है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.